जाति आधारित गणना के फैसले के बाद bihar सरकार अब हाईकोर्ट पहुँच गई है। चूँकि याचिका दायर की गई थी, जिसके बाद bihar सरकार अपनी दलील मजबूती से कोर्ट में रख रही है, सुनवाई भी हो रही। सरकार ने स्पष्ट तौर पे कहा कि गणना कराने का मकसद साफ है, ताकि मुझे पता चल सके कि मेरे राज्य में अमीर कितने हैं और गरीब कितने हैं और उनके विकास के लिए सरकार योजनाएँ बनाए। दरअसल आपको बता दें कि जाति गणना एवं आर्थिक सर्वेक्षण को चुनौती देने वाली याचिका पर गुरुवार को पटना हाईकोर्ट में सुनवाई एक बार फिर से अधूरी रह गई। मामले पर राज्य सरकार की ओर से महाधिवक्ता पीके शाही और अपर महाधिवक्ता अंजनी कुमार दलील पेश कर रहे थे। पीके शाही का कहना था कि किसी निजी स्वार्थ में जाति गणना एवं आर्थिक सर्वे नहीं कराया जा रहा है। जनमानस के हित को ध्यान में रखकर राज्य सरकार सर्वे कराना चाह रही है। उनका कहना है कि यह एक सर्वे है जिसका उद्देश्य जनमानस के हित में आंकड़ा एकत्रित करना है। इसका उपयोग उनके कल्याण और हितों में किया जाएगा। उन्होंने कोर्ट को बताया कि जाति संबंधित सूचना शिक्षक संस्थाओं में नामांकन के समय स्वेच्छा से दी जाती है। जाति समाज का एक हिस्सा है। उन्होंने यह भी कहा कि हर धर्म में अलग-अलग जातियां हैं। सर्वे के दौरान किसी को भी सूचना देने की अनिवार्यता नहीं है। सर्वेक्षण से किसी की निजता का उल्लंघन बिल्कुल नहीं होने वाला है। बहुत सी सूचनाएँ पहले से भी सार्वजनिक है। मामले पर मुख्य न्यायाधीश के विनोद चंद्र और न्यायमूर्ति पार्थ सारथी की खंडपीठ ने सुनवाई की। शुक्रवार को भी सुनवाई हुई और पिछले कई बार की तरह इस बार भी सुनवाई जो है वो अधूरी रह गई। अब देखने वाली बात होगी कि कोर्ट का फैसला इस पर क्या आता है, क्योंकि कोर्ट ने अगले सुनवाई तक इस पूरे गणना के कार्य को रोक दिया है और सरकार को स्पष्ट तौर पे फरमान जारी कर दिया है कि किसी भी हाल में जो सर्वे, जो रिपोर्ट आपके पास है वो उसे पब्लिश नहीं किया जाए। जाति आधारित जनगणना को लेकर लगातार bihar और देश की सियासत गरमाई हुई है। भारतीय जनता पार्टी बेशक समर्थन करती हो, लेकिन भारतीय जनता पार्टी दबे जुबान से विरोध करती भी दिखी है। तो जाति आधारित जनगणना जिसमें हर जातिधर्म के लोगों की गिनती होगी और सरकार को यह पता चलेगा कि हमारे राज्य में किस जाति के कितने लोग गरीब हैं और कितने अमीर हैं। क्योंकि आरक्षण तो एक बड़ा तबका को मिल ही रहा है, साथ ही साथ जो अपर कास्ट है उनमें भी एक बड़ा तबका जो है वो गरीबी के हालात से जूझ रहा है। ऐसे में सरकार उनका भी ख्याल रख रही है और जाति आधारित जनगणना से जो डाटा सरकार के पास आएगा उसके अनुसार सरकार जो है वो नीतियाँ बनाएगी ताकि जो उसके उचित हकदार हैं उन तक जो है योजनाएँ पहुँचे और सरकार उन्हें मदद कर सके। लेकिन सरकार के इस फैसले के बाद मामला कोर्ट पहुंचा, कोर्ट में याचिका दायर की गई, जिसके बाद सरकार भी अपनी मजबूती से पक्ष जो है वो रख रही है। कल भी सुनवाई अधूरी रह गई। पीके शाही जो सरकार की तरफ से पक्ष रख रहे हैं, उन्होंने स्पष्ट तौर पे कहा कि मकसद साफ है ताकि गिनती हो हर जाति धर्मों का और सरकार को पता चले कि हमारे राज्य में किस जाति के कितने गरीब हैं, ताकि उन लोगों के लिए योजना जो है वो बनाई जाए, उनके विकास के लिए बड़ा बजट जो है वो सरकार तैयार करे। बहरहाल इसको इतना ही। अगर आप मेरे वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर ले, फॉलो कर ले। बहुत बहुत धन्यवाद।